हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar विद Ayush. और दोस्तों बात करेंगे इस वीडियो में Mukka proteins IPO के सेकंड डे सब्सक्रिप्शन के बारे में। तो दोस्तों दूसरा दिन था आज और दूसरा दिन किस तरीके का रहा, कितना पैसा निकल कर आया है हर एक कैटेगरी के द्वारा, भले वो रिटेल हो, एच एन आई हो, क्यू आई बी हो, राइट, कितना सब्सक्रिप्शन देखने को मिल रहा है। दूसरी बात कितनी ग्रे मार्केट है, बिकॉज आज जिस तरीके की तेजी देखने को मिली है तो उसका सर कितना ग्रे मार्केट पे हमको देखने को मिला है, GMP पे देखने को मिला है, ये भी हम बात करेंगे इस वीडियो में, राइट। तो वीडियो को देखिएगा पूरा। और एक और इंपॉर्टेंट जो डाउट अब निकल कर आ रहा है वो यही है कि क्या हम कल भी अप्लाई कर सकते हैं, तो ये भी आपको आंसर दूंगा बिकॉज आपको पता ही है कल मार्केट ओपन होने वाला है। तो वीडियो को देखिएगा पूरा। लेकिन उससे पहले फ्रेंड्स, अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सब्सक्राइब जरूर कर सकते हैं। तो Mukka proteins IPO का आज सेकेंड डे था और सेकेंड डे अब क्लोज हो चुका है। जो क्वेश्चन अभी मैंने यहाँ पर बोला था कि यहाँ पे लोगों का क्वेश्चन आ रहा है कि क्या कल यानी सेकेंड ऑफ मार्च को भी हम इस इशू में पैसा लगा सकते हैं। देखिए कल एक नॉर्मल ट्रेडिंग सेशन नहीं है, एक स्पेशल ट्रेडिंग सेशन है, डिजास्टर रिकवरी साइट के लिए वो सेशन हो रहा है। तो उसके अंदर दोस्तों आप अप्लाई नहीं करते। देखिए वैसे तो आप अप्लाई कर सकते हैं, अगर आप नेट बैंकिंग से अप्लाई करेंगे तो अप्लाई तो हो जाएगा, लेकिन याद रखिएगा जो बिड है वो डे थ्री को मानी जाएगी, यानी फोर्थ ऑफ मार्च को मानी जाएगी। और जो यूपीआई से लगा रहे हैं हो सकता है कि आपके पास कल मैंडेट भी ना आए, तो कब लगाना है आपको डायरेक्ट फोर्थ ऑफ मार्च को अप्लाई करना है, इस बात का ध्यान रखिएगा। एक रुपए की इसकी दोस्तों फेस वैल्यू है, 26 से 28 रुपीस का प्राइस बैंड है, 535 शेयर्स का लॉट साइज है, कुल मिलाकर 224 करोड़ का ये IPO है, जिसमें से फ्रेश इशू है पूरा का पूरा और बीएसई एनएसई दोनों पर इसकी आपको लिस्टिंग देखने को मिलेगी। फ्रेंड्स इसमें एक एप्लीकेशन लगाने के लिए कुल मिलाकर आपको 14,980 रुपीस पे करने पड़ेंगे, ये बात ध्यान रखिएगा। आप रिटेल में कम कितनी लॉट्स लगा सकते हैं, मैक्सिमम टू मैक्सिमम 13 लॉट्स के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन मैंने आपको पहले बता रखा है और जिनको नहीं पता है ये बात ध्यान रखिएगा, इन जब भी ओवर सब्सक्रिप्शन होगा, in terms of over subscription, अगर आपने दोस्तों याद रखिए, मान लीजिए फॉर एग्जाम्पल चार लॉट लगा दिए, पाँच लॉट लगा दिए, तेरह लॉट लगा दिए, अगर आपको अलॉटमेंट मिलता है तो आपको तेरह लॉट नहीं मिलेंगे, आपको कितने लॉट मिलेंगे, only one lot, because over subscription में आपको सिर्फ एक ही लॉट मिलता है। तो बेटर क्या है कि आप go for only single lot in retail, अगर आप रिटेल में लगाना चाह रहे हैं। अगर आपको ज़्यादा लगाना है तो आप एच एन आई कैटेगरी में जाइए, जिसमें आपको फोर्टीन लॉट्स के लिए अप्लाई करना पड़ेगा, seven thousand four hundred ninety shares मिलेंगे, जिसकी value two lakh nine thousand seven hundred twenty rupees होने वाली है। आप स्मॉल चैनल में मैक्सिमम कितना जा सकते हैं, सिक्सटी सिक्स, बट अगेन वही बात है, लेकिन अगर इससे ज़्यादा ऊपर जाना है देन आप बिग एच एन में जाइए सिक्सटी सेवन लॉट्स के लिए, जिसके लिए आपको ten lakh three thousand six hundred sixty rupees pay करने पड़ेंगे। तो होपफुली आपको ये समझ में आ चुका होगा कि कितना यहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट यहाँ पर कैटेगरीज के अंदर आपको पैसा लगाना है, राइट। अब बात करते हैं सब्सक्रिप्शन के बारे में। तो दोस्तों जो डे वन का सब्सक्रिप्शन था, कुल मिलाकर Q I B portion 1.01 time subscribe हुआ था, H N I portion 1.60 time subscribe हुआ था, रिटेल पोर्शन 4.07 टाइम सब्सक्राइब हुआ था और टोटल मिलाकर 2.67 टाइम्स हमको ये जो इशू था वो सब्सक्राइब होता हुआ नजर आया था। यानी कुल मिलाकर जो सब्सक्रिप्शन हमको देखने को मिला था दो दिनों के अंदर, वो करीब सॉरी एक दिन के अंदर वो 2.67 टाइम्स था। तो पहले दिन के अंदर ये तो लग रहा था कि हाँ सब्सक्रिप्शन अच्छा निकल कर आएगा, कितना आएगा ये पता नहीं था, राइट। तो सेकेंड डे कितना आया चलिए ये देख लेते हैं।
सो फ्रेंड्स क्यूआईबी पोर्शन जो पहले दिन एक गुना सब्सक्राइब हुआ था, आज कुछ ज़्यादा डिफरेंस तो नहीं है 1.86 टाइम से सब्सक्राइब हुआ है, लेकिन कोई बड़ी बात नहीं है। जिनको नहीं पता है क्यूआईबी दोस्तों मेजरली आखिरी दिन पैसा लगाते हैं राइट तो आखिरी दिन पैसा लगाते हैं तो आखिरी दिन ही पैसा आता है। इसलिए अभी तक दोस्तों ये सब जो सब्सक्रिप्शन है वो हमको ओनली 1.86 टाइम्स देखने को मिला है। कुल मिलाकर क्यूआईबी को 1 करोड़ 60 लाख शेयर्स ऑफर किए गए हैं और अभी तक 2 करोड़ 98 लाख 29,995 शेयर्स के लिए एप्लीकेशन जो है वो रिसीव ऑलरेडी हो चुका है। कुल मिलाकर अभी तक क्यूआईबीज ने 83.52 करोड़ लगाए। लास्ट डे यही देखना होगा कि लास्ट डे क्यूआईबीज कितना इस इशू में पैसा डालते हैं, ये इंपॉर्टेंट रहेगा। इसके बाद दोस्तों जो कैटेगरी आती है वो है नॉन इंस्टीट्यूशनल बायर्स की, करीबन 6.22 टाइम्स के आसपास एच एन आई कैटेगरी सब्सक्राइब हो चुकी है। कुल मिलाकर एक करोड़ बीस लाख शेयर्स के लिए एप्लीकेशन आनी है और अभी तक seven crore forty six lakh shares के लिए एप्लीकेशन ऑलरेडी आ चुकी है। दोस्तों नौ करोड़ रुपए जो है वो अभी तक दोस्तों एच एन आई कैटेगरी ने लगा दिए हैं। जिसमें अगर बात करता हूँ बिग एच एन आई की तो three point one two time दोस्तों big H N I portion subscribe हो चुका है, करीबन एटी लाख शेयर्स ऑफर किए गए हैं and two crore forty nine lakh shares के लिए एप्लीकेशन जो है वो ऑलरेडी रिसीव हो चुकी है six nine point nine eight crore. वही स्मॉल एच एन आई दोस्तों twelve point four two times इस इशू को सब्सक्राइब कर चुका है। कुल मिला के चालीस lakh shares, four crore ninety six lakh ninety nine thousand three hundred sixty shares के लिए एप्लीकेशन आई है। कुल मिला के one thirty nine point one six crore अभी तक स्मॉल एच एन आईज ने इस इशू में डाल दिए हैं। तो ओवरऑल हम ये कह सकते हैं कि जो सब्सक्रिप्शन हमको देखने को मिल रहा है एच एन आई कैटेगरी के अंदर वो बढ़िया है, लेकिन हाँ बहुत ज़्यादा भी नहीं है। अब देखिए ये हो सकता है कि क्योंकि आज दूसरा दिन है और डायरेक्ट अब चार मार्च को बाजार ओपन होगा, राइट, सैटरडे संडे, तो इसलिए फोर्थ ऑफ मार्च को ही लोग पैसा लगाएं, ये भी होने की पॉसिबिलिटी ज़्यादा है। और ज़्यादा क्यों भी है, बिकॉज दोस्तों एक्सिकॉम और प्लैटिनम, राइट, ये दोनों जो मेन बोर्ड IPO है इनके पैसे लोगों के लगे हुए हैं, तो ये मंडे तक फ्री भी हो जाएंगे। तो मंडे को हो सकता है कि आपको एक्सिकॉम और टेलीकॉम में इसी से पैसा भी आता हुआ नजर आए, तो हमको वेट ज़रूर करना पड़ेगा। बट मेरा मानना यही है कि उस उधर से उस, उस दिन के बाद यानी जो फाइनल डे रहेगा उस दिन हमको सब्सक्रिप्शन ठीक ठाक देखने को मिलेगा इस इशू में, इसमें कोई डाउट नहीं है। रिटेल कैटेगरी कितनी सब्सक्राइब हो चुकी है? रिटेल पोर्शन 10.25 टाइम सब्सक्राइब हो चुका है। कुल मिला के दो करोड़ अस्सी लाख शेयर्स ऑफर किए गए हैं एंड 28 करोड़ 69 लाख शेयर्स के लिए जो एप्लीकेशन है वो अभी तक हमको रिसीव होती हुई देखने को मिली है। तो एक जो सब्सक्रिप्शन है वो बढ़िया आपको देखने को मिल रहा है, वहाँ पर भी कोई प्रॉब्लम देखने को नहीं मिल रही है। कुल मिला के अभी तक 809 करोड़, सॉरी, 803 करोड़ के आसपास जो है वो पैसा डाल दिया गया है रिटेल के द्वारा। टोटल मिलाकर दोस्तों जो इशू है वो सेवन टाइम्स के आसपास सब्सक्राइब हुआ है, 1096 करोड़ के आसपास अभी तक इस इशू में पैसा जो है वो डाल दिया गया है। तो सब्सक्रिप्शन अगर आप देखा जाए तो बढ़िया निकल कर आया है, दो दिनों में सात गुना बुरा नहीं है, बहुत ज़्यादा भी नहीं है और बहुत ज़्यादा आ सकता था, इसमें कोई डाउट नहीं, क्योंकि इशू का साइज ऐसा भी नहीं कि बहुत ज़्यादा बड़ा है, मात्र 200 करोड़ के आसपास का इशू है। उसमें से भी देखिए एंकर इन्वेस्टर्स को तो कुछ दे रखा है, तो ज़्यादा इशू बड़ा नहीं है। बट हाँ अभी तक देखा जाए तो पैसे ये नहीं कह सकता कि देखिए बहुत आउटस्टैंडिंग सब्सक्रिप्शन है, इट्स सब्सक्रिप्शन को मैं अच्छा कह सकता हूँ, आउटस्टैंडिंग नहीं कह सकता। लेकिन अगेन लास्ट डे बहुत कुछ हो सकता है, तो लास्ट डे वेट करना है, राइट। तो अब क्वेश्चन आपका ये होगा कि लगाना चाहिए कि नहीं लगाना चाहिए। देखिए कंपनी तो बुरी नहीं है, राइट। लेकिन आप कह सकते हैं कि दोस्तों ये जो कंपनी है वो एक नॉन वेज टाइप का आइटम का का, काम करती है, राइट, फिश से रिलेटेड। सो उसको लेकर ज़रूर एक यहाँ पर इन्वेस्टर्स के बीच में क्वेश्चन रहता है कि वो लगाए कि नहीं लगाए, बिकॉज काफ़ी लोग देखिए नहीं लगाते। तो राइट, वो एक हमको चीज़ देखने को मिलती है एंड वो सबका पर्सनल है, तो उसके ऊपर आपको खुद को डिसीजन लेना है कि आपका खुद का पर्सनल क्या डिसीजन है, राइट। बाकी कंपनी तो ठीक है। अगर बात करता हूँ इसकी ग्रे मार्केट के बारे में, तो ग्रे मार्केट तो चीख चीख के कह रही है कि इस IPO में पैसा आना चाहिए, राइट, लेकिन क्यों नहीं आया? आई थिंक एक कारण ये भी हो सकता है, राइट, जो यहाँ पर हम कह सकते हैं कि वेज नॉन वेज का जो एक चलता है उसके कारण भी एक बड़ा प्रॉब्लम मेरे हिसाब से मुझे सब्सक्रिप्शन में देखने को मिल रहा है। अदरवाइज दो दिनों में आ जाता सब्सक्रिप्शन, लेकिन ठीक है, फाइनल डे आई थिंक चीज़ें ज़्यादा क्लियर होगी। मैं मेरे हिसाब से देखने वाली बात क्या रहने वाली है, देखिए देखने वाली बात यही है कि क्यू आई बीज कितना पैसा लगा रहे हैं, राइट, क्यू आई बी पोर्शन कितना सब्सक्राइब होता है, ये देखने वाली बात सबसे इंपॉर्टेंट है, बिकॉज क्यू आई बीज ही मेरे हिसाब से देखिए इंपॉर्टेंस रखते हैं, क्योंकि जो क्यू आई बी का पैसा आता है वो बहुत बार देखिए ट्रेंड जो है वो चेंज कर देता है, जो इशू ख़राब कर रहा था वो बढ़िया कर जाता है सिर्फ क्यू आई बी के पैसे के कारण, और कोई इशू जो बहुत बढ़िया कर सकता था वो क्यू आई बी के पैसे के कारण ख़राब कर पाता है अगर क्यू आई बी का पैसा नहीं आता है। बट मेरे हिसाब से देखना यही है कि हाँ आखिरी दिन कितना क्यू आई बी का पैसा आता है, स्पेसिफिकली क्यू आई बी मेरे हिसाब से लगा ही देंगे, उन, उधर कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली। टोटल सब्सक्रिप्शन देखते हैं कितना आता है, दस गुना तो ऑलरेडी रिटेल सब्सक्राइब हो चुका है, और स्मॉल एच बारह गुना, बिग एच एन आई तीन गुना। एक जैसे मैंने कहा पैसा जब जैसे देखिए वो रिलीज़ होगा उसके बाद भी आप देखेंगे तो इसके अंदर काफ़ी तेज़ी से पैसा आएगा, और आखिरी दिन इवेंचुअली देखते भी हम यही है कि काफ़ी तेज़ी से पैसा आता है। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही था, होपफुली आपको वीडियो बढ़िया लगा होगा। आपका क्या ओपिनियन होने वाला है इस IPO को लेकर, आप अप्लाई करेंगे या फिर नहीं करेंगे, बताइएगा कमेंट सेक्शन में। इस वीडियो में तो दोस्तों इतना ही था, होपफुली अगर अच्छा लगा हो तो लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो एक सेकंड लगता है, बस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ऐसी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन के लिए। Thank you friends for watching this video.